Hello friends, हमारे कई जो फ्रेंड्स हैं वो पूछ रहे थे कि मैम हरियाणा कौशल रोज़गार निगम इसके अंडर किस तरह से जॉब मिलेगी, इसका फॉर्म कैसे फिल करना है, इसके लिए क्या eligibility होनी चाहिए, तो वो सब जानोगे आप इस वीडियो में। और इसको फॉर्म फिल करने का जो लिंक है वो भी हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। जब भी इसके साइट ओपन होगी तो आप यहाँ से ओपन करके लिंक जो है फॉर्म फिल कर सकते हो। तो चलते हैं इसकी फुल डिटेल इन्फॉर्मेशन जानने के लिए। उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। देखो, और eligibility या इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट कौन कौन से हैं। सबसे पहले आपके पास हरियाणा के स्थायी निवासी होने का अनिवार्य होना ज़रूरी है, तो हरियाणा के बाहर के वाले इसमें अप्लाई नहीं कर सकते। आपके पास आधार आधार कार्ड, निवास प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र, आयु का प्रमाण, ration card, passport size photo, email ID और मोबाइल नंबर, ये सब होने ज़रूरी है। इसकी जो शुरुआत है वो 2021 में की गई थी और फर्स्ट नवंबर 2021 को इस पोर्टल को लॉन्च किया गया था। इसके माध्यम से युवा पदों के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकेंगे। इस प्रणाली के माध्यम से काम पर रखे गए सभी नागरिकों को ईपीएफ, ईएसआई आदि की सुविधाएं, सभी लाभ प्रदान किए जाएंगे जो कि गवर्नमेंट सेक्टर में अदर्स जॉब में होते हैं, वो सारी फैसिलिटी यहाँ पे प्रोवाइड करवाई जाएगी। इस प्रक्रिया में न केवल अनुबंध के आधार पर काम करने वाले कर्मचारियों के शोषण को रोकेगी, बल्कि योग्य उम्मीदवारों को पारदर्शिता और पर्याप्त रोजगार के अवसर भी सुनिश्चित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगी। अब इस नई व्यवस्था के अंतर्गत संविदा नियुक्तियां जो है मेरिट के बेस पर की जाएंगी, जिसके कारण पारदर्शी व्यवस्था सुनिश्चित की जाएगी। यानी कि मेरिट के बेस पर आपका सिलेक्शन होगा और मेरिट किस तरह से तैयार होगी वो सब आप इस वीडियो में जानिएगा। इसके अलावा सभी योग्य युवाओं को रोजगार प्रदान करने के लिए कौशल विकास प्रशिक्षण सत्र भी यानी कि सेशन भी लगेंगे, उनको ट्रेनिंग भी दी जाएगी। तो जानते हैं कि जो आपकी मेरिट लिस्ट होगी वो किस बेस पर तैयार होगी। तो देखो, प्रेफरेंस जो है एज के अकॉर्डिंग सबसे पहले जो प्रेफरेंस है सबसे ज़्यादा एज वाले को दी जाएगी और सबसे लास्ट में जो 18 टू ट्वेंटी फोर्थ एज वाले हैं, यानी कि एज के अकॉर्डिंग भी प्रेफरेंस रखी जाएगी। उसके बाद जो सिलेक्शन क्राइटेरिया है हरियाणा कौशल रोजगार निगम का, उसमें जिनकी इनकम अस्सी हज़ार से कम है उनको चालीस मार्क्स, जिनकी एनुअल इनकम दो लाख से कम है उनको तीस हज़ार रुपये और जिनकी इनकम तीस लाख से कम है एनुअल इनकम उनको थर्टी मार्क्स और जिनकी इनकम फोर लाख से कम है उनको टेन मार्क्स। यानी कि कहने की बात ये है कि जिनकी एनुअल इनकम बहुत ही कम है और एज बहुत ज़्यादा हो चुकी है तो उनको प्रेफरेंस ज़्यादा दी जाएगी। और जो आपके जो क्वालिफिकेशन है या फिर जो आपने कोर्स सर्टिफिकेट कर रखे हैं उनके आपके मैक्सिमम मार्क्स ट्वेंटी होंगे। और जो आपका कॉमन eligibility टेस्ट होगा उसकी जो वेटेज है वो टेन की लगेगी। अगर आप विंडो हैं या फिर ऑर्फन है, यानी कि जो अनाथ हैं या विधवा हैं, उनके पाँच पाँच मार्क्स लगेंगे और होम डिस्ट्रिक्ट के आपके फाइव मार्क्स लगेंगे। तो ये होगा क्राइटेरिया आपके जो हरियाणा कुशल रोजगार निगम के अंदर सिलेक्शन का, और ये एज के अकॉर्डिंग आपकी प्रेफरेंस, और इसका जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जब आप नीचे जाओगे तो आपको इसका लिंक मिल जाएगा। जब भी ये पोर्टल ओपन होगा तो आप वहाँ से फॉर्म फिल कर सकते हो। So thank you so much. इसकी कई बार रिक्वेस्ट आ चुकी थी कि हरियाणा कौशल रोजगार निगम के बारे में बताइएगा मैम कि इसमें क्या कुछ होगा। तो इसमें आपको आई थिंक हर एक इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड हो गई होगी, पर फिर भी आपकी कोई क्वेरी रहती है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा।